Hello students, आप सबका स्वागत है हमारे चैनल Amplitude Studies 2.0 में। आज के वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि दशमोत्तर छात्रवृत्ति एवं शुल्क प्रतिपूर्ति में कभी-कभी बच्चों के फॉर्म में Error आ जाती है, UID NEVER ENABLE FOR DBT। मतलब आपके फॉर्म में ये Error लिख के जब आएगी तो इस Error का क्या मतलब होगा, क्यों आई है ये Error, क्या करना पड़ेगा इसे सुधारने के लिए, ये सारी चीज़ें हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो देखिए, ये Error UID NEVER ENABLE FOR DBT, तो जो डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र होता है DBT मतलब जिसे कहते हैं, उसके लिए UID कभी इनेबल करी ही नहीं गई है। कहने का मतलब यह है कि आपने अपने बैंक को आधार से लिंक ही नहीं कराया है अब तक। तो ये चीज़ एक कॉमन प्रोसीजर होता है जो आपको DBT के लिए चाहिए होता है कि आधार को जो है वो बैंक से आपकी NPCI linking होती है। इसके ऊपर कई वीडियो बनाए हैं मैंने, आप देख सकते हैं चैनल पे जा कर के। तो इसके लिए आपको जा कर के जो है वो बैंक में अपने जाना पड़ेगा, सॉल्यूशन यही है इसका। और वहाँ पर जो है वो एक फॉर्म वगैरह अप्लाई करेंगे और उसके बाद जो है वो आपका NPCI linking हो जाएगी बैंक के आधार से, और तब आपके पास ये प्रॉब्लम जो है वो ख़त्म हो जाएगी। इसमें जो है वो NPCI linking है आपका मोबाइल में या मतलब मोबाइल का आधार से, बैंक का आधार से, तो ये चीज़ आपके मोबाइल में ही चेक हो जाती है। इसके ऊपर भी जो है वीडियो बनाए हैं मैंने, आप उसको जा कर के देख सकते हैं और या यूट्यूब पे सर्च कर लीजिए, कोई ऐसी वो बात नहीं है। तो इससे पता लग जाएगा आपको कि आपका बैंक में अगर ये Error आ गई है तो इसका मतलब कंफर्म है कि आपने अभी तक अपने बैंक को आधार से लिंक नहीं कराया है। तो वो जा कर के बैंक में आप उसको लिंक करा लेंगे तो वो ये प्रॉब्लम आपकी ख़त्म हो जाएगी। और ये लिंकिंग एक ना एक बार करानी पड़ती है ज़रूर, अगर आप DBT लेना चाहते हैं, मतलब आपकी scholarship खुद आपके अकाउंट में आ जाए तो उसके लिए NPCI linking होती है। तो मुझे लगता है कि इसका मतलब आपको समझ में आ गया है और कैसे सॉल्व होगा ये भी चीज़ पता लग गई है। बैंक से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम है आपकी, वो सॉल्व बैंक ही करेगा, कोई और नहीं। बस आपको जाके पता करना है। और अब यह है कि एक साथ ये सबके में आती है, बहुत से बच्चों में आएगी, बहुत सारे सब एक साथ बैंक में पहुंचते हैं तो वो लोग इरिटेट हो जाते हैं कभी-कभी, तो आपको जो है सही से आंसर नहीं देते हैं, लेकिन आप आराम से पूछेंगे या एक बच्चे का हो जाए तो वो दूसरों को बता दे तो भी ये समस्या जो है वो सॉल्व हो सकती है। तो हर कोई जा कर के बैंक में करा लेगा तो ये सही हो जाएगा। और हम लोग वीडियो में ये अक्सर बताते रहते हैं कि आपका बैंक उससे लिंक होना चाहिए, कई बार आप देखिए ये चीज़ बताई गई है, लेकिन फिर भी आप लोग ध्यान नहीं देते हैं, तो इस वजह से इस समस्या का सामना करना पड़ता है। ए, कहा जाता है ना, जब प्यास लगेगी तब कुआँ नहीं खोदना चाहिए, कुआँ पहले से खोद के रखिए ताकि आपको प्यास लगे तो आप पानी पी सकें। वही चीज़ यहाँ पे कहावत चरितार्थ होती है। तो मुझे उम्मीद है वीडियो पसंद आया होगा, पसंद आया तो लाइक कर दें, दोस्तों में भी शेयर करें। चैनल पे पहली बार है तो सब्सक्राइब कर लें। और, और अगर मान लीजिए सपोज़ आप व्हाट्सएप ग्रुप्स में नहीं है हमारे, तो seven three seven six two nine two four two four पर व्हाट्सएप करके आप अपनी डिटेल्स भेजें ताकि हम आपको व्हाट्सएप ग्रुप में जोड़ दें। और Telegram Channel पे ज्वाइन नहीं है तो आप टेलीग्राम पे जाकर के सर्च करें Amplitude Studies 2.0 को और फिर उस चैनल को ज्वाइन कर लें ताकि आपको आ, सारी अपडेट्स मिलती रहें। मिलते हैं अब आपसे नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।